स्टूडेंट्स जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट आज हम अपना chapter number ten simple interest and compound interest start कर रहे हैं। ओके इससे पहले हम कल पहले प्रॉफिट एंड लॉस हम कंप्लीट कर चुके हैं। ओके सो आई होप आपको वो समझ में आ गया होगा। सिंपल मेथड थे उसको बनाने के। तो देखिए आज बनाते हैं simple interest and compound interest के क्वेश्चन। तो चलते सीधे प्रैक्टिस एक्सरसाइज पे and this is practice exercise. Okay, and the first question is simple interest of uh, six thousand two hundred fifty for four year at the rate of five per annum must be. तो कितना हमारा क्या होगा इसमें Simple interest होगा, हमसे ये पूछ रहे हैं। तो देखो हमें क्या पता है, हमें पता है कि Simple interest क्या होता है। सबसे पहले ऐसा ही हमारा होता क्या है, Simple interest क्या होता है, क्या होता है, principal into rate into time upon hundred होता है। ओके, ये हमें पता है, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें फर्स्ट में हमें क्या कह रहा है कि हमें प्रिंसिपल दे, सॉरी हाँ प्रिंसिपल हमको दे रखा है कितना, सिक्स टू फाइव ज़ीरो, ठीक है। और टाइम दे रखा है फोर ईयर, फोर ईयर के लिए दे रखा है, और रेट हमको दे रखा है क्या, फाइव परसेंट पर एनुअम कह रहा है, तो यही है, ठीक है। तो ऐसा ही निकालेंगे सिंपल से, S I is equal to principal six two five zero into rate क्या है, टाइम है फोर ईयर अपॉन हंड्रेड हो गया, ठीक है। ज़ीरो से ज़ीरो गया, चलो इस ज़ीरो से इस ज़ीरो को नहीं कट करते, ये टू से ये टू चले गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो गया हमारा, इसको नहीं करते, ये ज़ीरो अभी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू टू जा फोर, ठीक है, आ गया। अब इससे इसको मल्टीप्लाई कर दो, ज़ीरो टू जा ज़ीरो, फाइव टू फाइव जा टेन, टेन का ज़ीरो वन आ गया हमारे पास, फाइव टू जा टेन, हाँ टू टू जा four plus one five twelve, तो कितना आ रहा है ट्वेल्व फाइव ज़ीरो ज़ीरो। तो देखते हैं कौन सा आंसर है हमारा, twelve five zero zero, twelve five zero, sorry zero zero नहीं आएगा, ट्वेल्व फाइव ज़ीरो आएगा। तो answer number A is right answer. Okay, तो इस तरह से हम इसको करेंगे सॉल्व। अब देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, द simple interest of इतना six month and rate is इतना, ठीक है, पर एनुअम, ठीक है। तो देखो अब इस पर एक चीज़ दे रखा है हमको, अब इसमें एक चीज़ अलग है, ठीक है, वो क्या है देखिए, है वही निकालना हमें वही है। तो हमें प्रिंसिपल क्या दे रखा है, टू थाउजेंड दे रखा है, ठीक है। टाइम दे रखा है six month, okay, six months दे रखा है, ठीक है, सिक्स मंथ्स दे रखा है। देखो अभी मैं ये मंथ्स को इतने उस ले वैसे क्यों कह रही हूँ, तो और रेट हमें ये दे रखा है, ठीक है। और हमें निकालना किसके लिए है, पर एनुअम। तो पर एनुअम जब हमने निकाला है तो हमें सिक्स मंथ्स को क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करने करना पड़ेगा किसमें, ईयर में। तो कैसे कर लेंगे, सिक्स अपॉन ट्वेल्व, तो आंसर आ जाएगा वन बाय टू। तो ये वन बाई टू ईयर, तो ईयर में कर लिया कन्वर्ट। अब देखो अब क्या हो जाएगा, हम अब Simple interest निकाल लो, S I is equal to कितना हो जाएगा, principal into principal into time क्या है हमारा, रेट। अब देखो रेट क्या है, टू टू जा ना फोर टू जा एट, एट एट प्लस वन हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, आ, देखो टू फोर जा eight, eight plus one nine, nine by two आ गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, इंटू वन बाई टू आ गया, अपॉन क्या आ गया हमारे पास, हंड्रेड आ गया। इसको और कैसे लिख सकते हैं, S I is equal to ऐसे लिख सकते हैं, thousand into nine into one upon hundred, hundred into two into two लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ऑब्वियसली लिख सकते हैं ना। तो इसको क्या लिख लेंगे, देखो टू ज़ीरो से टू ज़ीरोस कैंसिल हो गए, टू टेन जा हो गया, ठीक है, और टू फाइव जा हो गया, फाइव नाइन जा कितना होता है हमारा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव आ गया, forty five, forty five one जा फोर्टी फाइव, तो ऐसा है आ गया हमारे पास फोर्टी फाइव। देखते हैं फोर्टी फाइव कौन सा आंसर है, C is right answer. Okay, तो इस तरह से इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। Simple interest ऑन इतने पे एट द रेट ऑफ इतना per annum of per annum of four one four six days इस। तो हमें देखो सब इस थर्ड क्वेश्चन में हम देखते हैं हमें क्या क्या दिए रखा है। हमें दे रखा है यहाँ पे देखिए, हम देखेंगे तो देखिए हमें दे रखा है यहाँ पे क्या क्या दे रखा है, Simple interest दे रखा है हमको। सिंपल, रुक जाइए एक बार फिर से देख लेते हैं क्या क्या दे रखा है। एस I दे रखा है, Simple interest ऑन इतने पे Simple interest दे रखा है, यानी प्रिंसिपल दे रखा है हमको ये। तो प्रिंसिपल कितना है हमारा, थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। ओके, और हमें क्या निकाल पर एनुअम निकालना है, तो पर एनुअम के लिए क्या करेंगे, अब डेज़ में दे रखा है तो डेज़ में कन्वर्ट करना, डेज़ को कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, तो इस तरह से हम इसको कन्वर्ट करेंगे। देखो कैसे होगा, ये भी जैसे हमने फर्स्ट किया था ना वैसे ही करना है। तो देखिए प्रिंसिपल, प्रिंसिपल क्या दे रखा है, देखिए principal is equal to one thirteen hundred and rate is five, और क्या है पर एनुअम के लिए, और टाइम दे रखा है वन फोर सिक्स, तो पर एनुअम है, क्या है पर एनुअम है, तो पर एनुअम में इसको डेज में चेंज कर लेंगे। वन फोर सिक्स अपॉन क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी फाइव, यही तो होते हैं ना हमारे डेज, तो ये आ जाएगा हमारे पास। अब देखो कल आप निकाल लो S I, S I is equal to principal into rate into time क्या आ जाएगा? One four six upon three six five, ठीक है। अब सीधे कर लेते हैं अभी, ठीक है। ये कर लिया हमने, यहाँ पे क्या आ जाएगा? Hundred into three six five आ जाएगा, ओके। तो टू ज़ीरो से टू ज़ीरोज़ गए, ओके। फाइव से ये इसको कैंसिल करते देखो कितने टाइम होता है, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, हमारा वन इधर फाइव थ्री जा ये आ गया। और अब देखो सेवेंटी थ्री आ गया, अब यहाँ पे थर्टीन बच गया और ये बच गया, ठीक है। तो अब कर लेते हैं, अब क्या हो जाएगा, इससे इसको मल्टीप्लाई करते हैं थर्टीन से, तो कर लो one four six into thirteen, three six जा एटीन, एटीन का एट हमारा वन आ गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन हमारे पास क्या आ गया थर्टीन, थर्टीन का थ्री, वन इधर आ गया, थ्री वन जा three plus one four, six, four one जा four, one eight nine eight one, तो आ गया हमारे पास one eight nine eight upon seven three, ठीक है। अब सेवन इससे इसको हम क्या करते हैं, डिवाइड करेंगे, तो देखो डिवाइड कर लेते हैं, seven three divide one eight nine eight. तो इससे अगर हम जब इसको डिवाइड करेंगे तो जो भी हमारे पास आंसर आएगा, आप लोग डिवाइड करके देखना, ठीक है। अब डिवाइड तो आप लोग कर सकते हैं बिकॉज आपको डिवाइड करना अच्छे से आता है, तो डिवाइड आप करेंगे इसको, ठीक है। इसको मैं आपके लिए छोड़ के छोड़ रही हूँ, तो इसको आप देखेंगे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन आपको मैं समझा देती हूँ, सॉरी फोर्थ हो गया हमारा, आ, हमने थर्ड तक कर लिया, हाँ हमने थर्ड तक कर लिया। अब देखो फोर्थ देखो हमारे पास क्या है, ये हमारा इसमें क्या हो जाएगा प्रिंसिपल, ये हो गया रेट, ये हमको दे रखा है ईयर के लिए, ठीक है। आ, तो हमें क्या निकालना है, ऐसा ही निकालना है, आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। आ, और लास्ट में हमें एक चीज़ और है, देखो अमाउंट, अमाउंट भी निकालनी है, तो अमाउंट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा प्रिंसिपल अपॉन इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल क्या है, जो हमारे पास जो एस आई आएगा उसमें क्या करेंगे, अगर इससे प्लस करेंगे तो annual simple at the end of the account paying, तो बाय पेइंग मतलब जो हमारे पास अमाउंट होगी वो निकल जाएगी। क्या पहले एस आई निकालेंगे, उसमें क्या करेंगे प्रिंसिपल को प्लस कर लेंगे तो आ जाएगा जो भी आंसर होगा। इसको भी मैं आपको समझा देती हूँ। द सिंपल इंटरेस्ट है इसमें, तो इसमें दे रखा है some year will the simple interest X for X years अभी एक्स ऑन द सम ऑफ, तो हमें इसमें इसमें निकालना है हमको प्रिंसिपल, इसमें हमको प्रिंसिपल निकालना है, ठीक है। तो टाइम भी एक्स दे रखा है, रेट भी एक्स दे रखा है हमको, और एस आई भी एक्स दे रखा है, यानी सिंपल इंटरेस्ट भी एक्स दे रखा है, तो हंड्रेड अपॉन एक्स इसका आंसर कुछ ऐसे ही आएगा, ठीक है।
तो इसका answer number C is right answer होगा। सिक्स देखो, in how much time on amount becomes double are the rate ten percent per annum. तो एस डबल कब हो जाएगा रेट? तो हमें बोल के रेट दे रखा है हमको टेन परसेंट, ओके, पर एनुअम के लिए, वन ईयर के लिए, ठीक है। तो एनुअम क्या लगाएँगे हम, वन ही लगाएँगे, ओके। आ, तो देखो, सॉरी हमें टाइम इसमें फाइंड करना है, तो कब कब डबल कब डबल हो जाएगी कह रहे हैं ना हमसे। तो देखो हम क्या करेंगे, रेट टेन परसेंट दे रखा है, प्रिंसिपल हमें दिया नहीं है, तो प्रिंसिपल के बारे में बात भी नहीं कर रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, suppose principal amount P, okay, तो प्रिंसिपल अमाउंट करेंगे, उसके बाद Simple interest निकालेंगे, फिर अमाउंट निकालेंगे। अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई होता है। उसके बाद क्या कर देंगे, जो अमाउंट होगी, अमाउंट हमारी टोटल वही तो होगी जो क्या होगी, इंटरेस्ट अगर हमारा क्या है, प्रिंसिपल अमाउंट हमने पी ले ली तो इंटरेस्ट भी कुछ पी में आएगा, तो टू, तो यहाँ हो जाएगा हमारा two P is equal to जो भी हमारे पास होगा, ठीक है। तो इस तरह से सिर्फ इसमें क्या फाइंड करना है हमें, टाइम फाइंड करना है, ओके। तो टाइम वाला हम क्या लगा देंगे इसमें, अपना जो फॉर्मूला होता है वो लगा देंगे। क्या होता है टाइम इज इक्वल टू, तो time is equal to principal into नहीं S I into hundred upon principal into rate होता है, ठीक है, ये होता है हमारा। अब देखो सेवेंथ क्वेश्चन में क्या करेंगे, प्रिंसिपल दे रखा है, प्रिंसिपल है ये, और हमारे पास ईयर टू ईयर के लिए दे रखा है, रेट दे रखा है, सी आई निकालना है। तो सी आई का फॉर्मूला पीछे से देख लेना आप लोग, याद होने चाहिए फॉर्मूले, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सी आई का फॉर्मूला होता है हमारा C I is equal to P one plus rate upon hundred to the power N minus one. जो टू दी पावर एन होता है ना, वो क्या होता है ईयर के लिए, तो उसकी पावर टू हो जाएगी अभी यहाँ पे। और रेट क्या दे रखा है, यानी C I is equal to principal इतना into one plus ten ten upon hundred to the power two का स्क्वायर माइनस वन, तो फिर इसके बाद इसको सॉल्व करके आप कर लेंगे, ठीक है। तो जो भी इसमें बाकी के बच्चे क्वेश्चन है आप लोग उन्हें खुद से करेंगे, ठीक है। सिंपल है हमारे क्वेश्चन, इतने बड़े क्वेश्चन तो नहीं आते, लेकिन फिर भी आप लोग इसमें से ट्राई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे है, और इसके पीछे क्या है, इसकी एक्सरसाइज का हिंट एंड सॉल्यूशन दे रखे हैं हमको, आप इनको कर लेंगे। Okay, thank you guys.